बुलंद शेहर में भाई ने भाई को पीट पीट कर छट से नीचे फेका मौके पर हुई मौत 28 वर्षिय जीतें रोर्फ जीतन की मौत होने से परिवार में मचा कोहराम परिजनों का रोरो कर हुआ बेहाल घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर मौजूद मौत कारोप भाई पवन घटना कोंजाम देकर हुआ फरार दोनों सगे भाईयों में सुबह लोहे के पाईप के बठवारे को लेकर हुआ था जखड़ा मौत जीतें रोर्फ जीतन ने सुबह थाना खानपूर पहुँचकर आरोपी पवन के खिलाव दीथी तेहरीग यह थाना खानपूर में धकरौली गाउं पड़ता है इसमें दो भाईयों के बीच कुछ विवाद हुआ था यह अपने चट पर थे इसी बीच तीसरा भाई जिसका की नाम जीतेंद रहे यह बीच बचाव करने गया उसी जखड़े के करम में धक्का लगने से यह चट से गिर गए और वहाँ से इनको CHC ले जाया गया वहाँ से गंबीर हालत होने के चलते जिला हस्पताल रेफर किया गया था परंतु जिला हस्पताल बहुंसते पहुंसते इनकी रास्ते में दित्यू हो गए इस सम्मंद में ठाना कानपूर पूलिस दौरा मौके पर पहुंचकर बोड़ी को पोस्टम के लि देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर